Hey guys, welcome to my channel Kabir's garden. Friends, आज हम बात करेंगे घर पे आसानी से terrarium कैसे बनाएं। देखिए, मेरा जो दूसरा terrarium है ये मैं आपको दिखाता हूँ। अब मैं इसे आपको खोल के दिखाता हूँ। देखिए, ये अंदर से ऐसा है। मैंने इसमें कुछ रोक प्लांट और वुड का यूज़ किया हुआ है। देखिए बाहर से कितना अच्छा लग रहा है। अब ऐसे ही करके हम अपनी इस बोतल में terrarium बनाएंगे, लेकिन दूसरे तरीके से। फ्रेंड्स, terrarium बनाने के लिए हमें उसमें कोयले, लकड़ी, कुछ प्लांट, कोकोपीट और ये जो प्लांट हम इसे घास के रूप में यूज़ करेंगे और कुछ रोक का यानी कि पत्थर का हम इसमें यूज़ करेंगे। जो भी पत्थर हम इसमें ले रहे हैं वो सारे एक ही टाइप के होने चाहिए, हम अलग-अलग पत्थर का यूज़ नहीं करेंगे। फ्रेंड्स, अब हम इसका ढक्कन खोल लेते हैं। इसके बाद हम जो बोतल है उसे टेढ़ा रखेंगे। आप चाहें तो इसे सीधा भी रख सकते हैं। मेरा जो दूसरा terrarium है मैंने उसे सीधा रखा हुआ है। और उसके बाद हम चम्मच की मदद से कोयले को terrarium में डाल लेंगे। ऐसे करके हम सारे कोयले बोतल के अंदर डाल लेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें कोकोपीट डालेंगे। हम इसमें किसी भी और मिट्टी का यूज़ नहीं करेंगे, हम इसमें गार्डन सोइल का यूज़ भी नहीं करेंगे। तो अब मैं इसमें कोकोपीट डाल रहा हूँ। फ्रेंड्स, ऐसे करके मैंने इसमें सारे कोकोपीट डाल लिया और वो जो वो वाला कोना है उसको मैं थोड़ा ऊपर रखूँगा क्योंकि मैं उधर पत्थर लगाऊंगा और इस वाले कोने को मैं थोड़ा नीचे रखूँगा। और अब मैं चम्मच की मदद से कोकोपीट को हल्का हल्का दबा रहा हूँ। फिर इसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें पत्थर लगा लेंगे। वो जो वो वाला कोना है उधर मैं पत्थर लगाऊंगा। तो अब हम इसमें पहला पत्थर लगा रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके पास मोस हो तो आप मोस का यूज़ भी कर सकते हैं। उससे जो terrarium है वो बहुत ही हरा भरा लगता है, बहुत ही सुंदर लगता है। तो देखिए, अब मैं इसमें दूसरा पत्थर लगा रहा हूँ। वो मैं जो ये पहले वाला पत्थर है उसके ऊपर की तरफ लगाऊंगा, जिससे कि थोड़ा ये लैडर की तरह, सीढ़ियों की तरह लगे। तो मैं इसे हल्का सा मिट्टी में दबा दूंगा। उसके बाद जो पत्थर के ऊपर कोकोपीट है उसे हल्का सा हटा दूंगा।
फ्रेंड्स देखिए, अब मैंने इसमें पत्थर लगा लिए हैं। अब मैं इसमें कुछ लकड़ी लगाऊंगा। तो देखिए, ये जो वुड है, जो लकड़ी है, मैं इसमें लगा रहा हूँ। ये मैं यहाँ पर ऐसे रखूँगा, आप चाहे तो इसे कहीं पर भी रख सकते हैं अपने terrarium के अंदर। और अब जो दूसरी लकड़ी है मैं वो लगाऊंगा। देखिए, ये वाली मैं यहाँ पर रखूँगा इसके साइड में। आपको जैसे भी अच्छी लगती है आप वहाँ पर लगा सकते हैं। और अब मैंने इसमें पत्थर भी लगा दिए हैं, लकड़ी भी लगा दी है। अभी पत्थरों को मैं थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा आधा terrarium बन चुका है। अब हम इनमें प्लांट लगाएंगे। फ्रेंड्स देखिए, अब हमारे terrarium का आधा काम पूरा हो चुका है। मैंने इसमें पत्थर भी लगा दिए हैं और लकड़ी भी लगा दिए हैं। अब हम इसमें प्लांट लगाएंगे। प्लांट जो है हम इसमें छोटे-छोटे यूज़ करेंगे, बड़े प्लांट हम इसमें नहीं लगाएंगे। देखिए, मेरे पास से कुछ प्लांट है, अब मैं इसके अंदर लगाऊंगा। पहले मैं इसके अंदर मदर ऑफ थाउजेंड का बेबी प्लांट लगा रहा हूँ, वो मैं जो ये terrarium है उसके कोने में लगाऊंगा। देखिए, मैंने जो ये बेबी प्लांट है ये लगा दिया है। अब ऐसे ही करके हम इसमें दूसरे प्लांट लगाएंगे। देखिए, मैं इसमें टर्टल वाइन लगा रहा हूँ। देखिए, टर्टल वाइन मैंने जो रोक है उसके ऊपर लगा दी है। अब मेरे पास ये कुछ और प्लांट है, मैं ये भी इसमें लगा रहा हूँ। ये वाला प्लांट मैं इस वुड के जो पीछे है वहाँ पर लगाऊंगा। और ये प्लांट भी मैंने इसमें लगा दिया है। अब ऐसा ही एक और प्लांट है, वो मैं इसमें आगे की तरफ लगाऊंगा। देखिए, ये भी मैंने लगा दिया है। और अब हमने प्लांट भी लगा दिया है। अब मैं जो वो मेरे पास एक ग्रास है वो मैं इसमें घास के रूप में यूज़ करूँगा। देखिए, अब मैं ये इसकी ज़मीन पर लगाऊंगा जिससे कि ये एक ग्राउंड की तरह लगे।
तो देखिए अब मैं इसमें ये लगा रहा हूँ। ये मैं जो इसका आगे का पोर्शन है उस तरफ लगा दिया है मैंने ये, और ऐसे ही करके मैं अपने सारे terrarium में ये घास लगा दूँगा। इससे ये जो terrarium है ये बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही हरा भरा लगता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा terrarium कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसमें कुछ जो इसका ग्लास है वो साफ़ कर देंगे। फ्रेंड्स, साफ़ करने के बाद हम इसमें ढक्कन रख देंगे और हम हर हफ्ते इसका जो ढक्कन है वो खोल के इसमें हल्का सा पानी का स्प्रे करके और इसकी ग्लास की सफाई करके इसे दोबारा बंद कर देंगे, जिससे जो हमारा terrarium है ये अच्छे से ग्रो होता रहे, कई साल चलता रहे। हम इसे डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखेंगे। डायरेक्ट सनलाइट से जो इसके प्लांट है वो ख़राब हो सकते हैं, मर सकते हैं। और हम इसमें ज़्यादा पानी भी नहीं देंगे क्योंकि हम इसे बंद कर देते हैं। उसके बाद ये जो ग्लास के अंदर से पानी बाहर नहीं जाता, ये इसी के अंदर रहता है, प्लांट वही ले लेते हैं। फ्रेंड्स, ज़्यादातर जो terrarium होते हैं वो या तो ओवर वाटरिंग के कारण या डायरेक्ट सनलाइट में रखने से ख़राब होते हैं, इसलिए हम इसमें ये दोनों चीज़ नहीं करेंगे। हम इसे बिल्कुल हल्का सा पानी देंगे और हम इसे इंडोर अपने घर के अंदर, बेडरूम में, किचन के अंदर ग्रो करेंगे। वहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है और इसे ज़्यादा केयर भी नहीं चाहिए होती, बस ये आसानी से हमारे घर में ग्रो होता रहता है और ये कई सालों तक हमारे घर में बना रहता है। फ्रेंड्स देखिए हमारा terrarium बन के तैयार हो चुका है। आप ऐसे ही अपने क्रिएटिव आइडिया से, अपने माइंड से और नए आइडिया से terrarium बिल्ड कर सकते हैं, बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.